अस्सलाव अलेकुम दोस्तो मेरा नाय मक्सूद और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल चकी हल्प टेप्स वीडियो स्टाट करने से पहले अगर आप मेरे एक ने वीवर हैं विडियो पॉस्ट करके आप मेरे चैनल को सस्क्राइब करने बिल आइकन पे जरूर किलिक करे मेरे वीडियो के लेटेस्ट नोटिफिकेशन अपडेट पाने के लिए सबसे पहले और आज हम बात करने वाले हैं कि Microsoft Teams जो की एक virtual team meeting अगराइस कराता है अगर आप इसके alternative में ये चाहते हैं कि कोई other virtual team meeting आपको मिल जाए जहां पे आप आसानी के साथ अपनी meeting को या फिर आप अपने students से contact कर पाएं तो आज इसी की बारे में मैं आपको बताने वाला हूँ जैसे कि आज सब जानते हैं जो Microsoft Teams है वो एक excellent video conferencing tool है जहां पे आप collaborate करते हैं और इसमें potential काफी जादा है लेकिन एक problem इसमें क्या आती है problem ये आती है कि यहां पे आपको free नहीं मिलता है और एक चीज़ और भी है कि ये premium plan ही आपको provide करता है अब अगर हम देखें कि इसके alternative में हमें कौन कौन से video conferencing application मिलते हैं तो सबसे पहले नमर पे जो आता है वो है zoom meeting जो कि अगर देखा जाए alternative के तोर पे ये एक leading brand है और काफी अच्छे से work भी करता है अगर आप इसको इसको इस्तिमाल करना चाते हैं मतलब की zoom meeting को तो एक small business के लिए enterprise freelancing professional के लिए जो है collaboration करने के लिए ये काफी अच्छा जो है video conferencing app है उसके साथ मैं आपको बता दूँ कि 2020 में leading brand था ये कहाँ पे इंडिया के अंदर ही नहीं बलकि other countries में भी ये leading brand रहा था और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो इसके key feature है zoom के क्या है यहाँ पे offer करता है virtual conferencing और various communication modes इसमें है जैसे कि chat है phone पे उसके अलावा video calling है और उसके साथ यहाँ पे क्या है आप record कर सकते हैं जो भी आपकी meeting है discussion है उसको record करके आप बात में भी उस पे discuss कर सकते हैं उसी के साथ साथ zoom में अगर आप बात की जाए तो यहाँ पे developer के लिए काफी अच्छा platform है जहाँ पे API और SDK को zoom meeting से आप क्या कर सकते हैं शेयर कर सकते हैं और वहाँ पे discuss कर सकते हैं advantage के अगर बात की जाए तो सबसे बड़ा advantage यहाँ कि अगर आप एक meeting organize कर रहे हैं तो वहाँ पे uninterrupted video और audio calling की जो facility मिलती है आपको 40 minute तक free मिलती है मतलब आप 40 minute बाद disconnect होने के बाद दुबारा से आप meeting create करके join कर सकते हैं और दूसरी चीज़ यहाँ पे यहाँ है कि zoom enable करता है जहाँ पे audience को live streaming webinar और meeting कहाँ पे facebook पे उसके साथ यहाँ पे आप reach कर सकते हैं 10,000 virtual attendance को जो है जो attendees है उसको आप कर सकते हैं यहाँ पे मतलब connect कर सकते हैं और यह जो भी आप meeting organize करते हैं वो google calendar से आसानी के साथ integrate हो जाता है फिर एक बात zoom meeting जो है वो free है 40 minute तक आपको free मिलता है small enterprise business के लिए काफी अच्छा है यह उसके साथ यहाँ पे handed participant join हो सकते हैं 40 minute की जो free meeting होती है उसमें भी handed participant join कर सकते हैं उसके अलावा अगर आप one to one करना चाते हैं single user को आप करना चाते हैं मतलब meeting initiate करना चाते हैं मिटिंग पर बात करना चाते हैं तो यहाँ पे enjoy कर सकते हैं zoom meeting वो भी unlimited है मतलब की free है दूसरे नंबर पे जो आता है अब थोड़ा सा demand में आ रहा है अभी जादा दिन इसको launch की वे नहीं हुआ है google meet को जैसे कि हम सब जानते हैं google के हम बहुत सारे product यूज करते हैं यहाँ तक कि हम जो iOS यहाँ तक कि हम जो android phone में android यूज करते हैं वो भी google का है तो आप देख सकते हैं जो google meet है एक virtual corporation meeting चूल है जो कि आपको google work space के अंदर मिलता है जैसे कि Microsoft team है लेकिन यहाँ पे एक चीज और भी है कि आप google work space का subscription ले या ना ले आपको google meet free मिल जाएगा अब यहीं पे अगर बात की जाए इसके significant जो feature है उसकी google meet एक fully cloud based and lightweight जो है web app service है जहाँ पे आप इसका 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 मैक में भी कर सकते हैं और android iPhone में तो करी सकते हैं और ऐसा नहीं है कि जो मैंने zoom का बताया तो zoom पे नहीं कर सकते हैं जूम को भी कर सकते हैं and also इसमें यह है कि एक meeting code से जहां पर वो meeting invite कर सकते हैं गूगल calendar प्रवियुट कर सकते हैं उसके अलब यहाँ पर participant है वह अपनी report को शेर कर सकते हैं data को show कर सकते हैं कुछ भी चीज़ आप कर सकते हैं और उसके साथ virtual meeting है वहां पर host जो है रिमूव कर सकता है मतला mute कर सकता है participant की जो voice है उसको र अगर आप फ्रीलांसिंग के लिए या फिर नॉर्मल यूज के लिए अपनी स्टुडेंट के लिए अगर आप इस्तेमाल करना चाहते हैं तो कर सकते हैं यहां पर आपको 60 मिनट जो है वो मिलता है उसके सासा तेहां पर हैंडेट पर्टिसेपेंट भी जुआइन हो सकते हैं तो 60 मिनट काफी जादा होता है अगर देखा जाए तो एक घंटा आप के लिए बहुत है और गूगल स्पीज रिगनीशन जो टिकनोलोजी है रियल टाइम जो है ना कैप्शन डियूरिंग दे वीडियो ये भी बहुत अच्छी बात है मतलब आप बोल रहे हैं और कैप्श एक वेबसाइट है जहाँ पर आप मल्टीपल एकस्स वेरिफिकेशन प्रोटोकॉल्स हैं और उसके सासत हैकिंग के चांसे तो बिलकुल भी नहीं हैं और यहाँ पर क्रियेट कर सकते हैं आप चैनल कर सकते हैं उस चैनल के दरू आप जो आइन हो सकते हैं सिप्रेट वाइस text कर सकते हैं और उसके सचाथ यहां पे 99bd discord user जो है उस voice channel में आ सकते हैं एक टाइम पे और उसके सचाथ यहां पे उस channel में जो 50bd user हैं जो connect कर सकते हैं तो यह सारी चीज़े हैं जो gamer अगर इसको इत्सिमाल करना चाहते तो कर सकते हैं, मेरे समस्य से तो बहुत अच्छा है, उसके साथ यहां पर जो server for free है, मतलब कि जो इसका server है, वो free है, और आप create कर सकते हैं, discord, server, invite कर सकते हैं, other team, member को, Cisco, क्या आप जानते हैं Cisco को, नाम से तो परणा चल ला है, मतलब Cisco company का है, webex, जो है teams, एक tool है, video conferencing tool है, app भ जो team है, perfect collaboration tool है, increase करता है work from home की productivity को, उसके साथ यहां पर आप देखें के many tasks हैं, जो आप यहां पर कर सकते हैं, communicate कर सकते हैं, उसके साथ यहां पर HD video calling आपको दी जाते हैं, HD audio during the virtual conference, और यहां पर आप team member, 1000 team member को join कर सकते हैं, premium subscription के साथ यह आता है, dedicated calling system phone number पे दिया जाता है, य benefit कहीं न कहीं इसमें है, लेकिन एक problem यह है कि यहां पर आप को free service क्या दी जा रही है, वो देखने वाली बात यह होगी, तो जहां पर यह core team की service है, वहां पर one user के लिए only free है, और therefore अगर thousand of freelancer and individual webcam लेकिन यहां पर सिर्फ और से one user की free है, और यह at a time handed team members can join, एक meeting में जोइन कर में free है, लेकिन one user के लिए है, तो थोड़ा सा आप के लिए दिक्कत हो सकती है, हां लेकिन यह जरूर है, alternative के तोर पे है, अगर आप इस्तेमाल करना चाहते हैं, तो कर सकते हैं, पांच में नंबर पे है rocket chat, तो rocket chat भी एक individual freelancer team communication है, जहां पे आप project को collaborate कर सकते हैं, और उसके स साथ साथ आप audio video call तो करी सकते हैं, devices को आप share कर सकते हैं, easy announcement और notification यहां पे आपको दिख जाएगा, वो भी user को आप tag भी कर सकते हैं, उसके साथ साथ अगर free subscription की यहां पे बात की जाए, तो यहां पे आपको manage communication जो subscription है, वो freelance small business के लिए है, rocket.chat app based messaging history आप देख सकते हैं, और उ उसके बाद यह काफी secure है, जहां पे आप invite कर सकते हैं, अपने guest को, तो यह है simple कुछ चीजें और कुछ video conferencing app जिसका इस्तिमाल आप कर सकते हैं, virtual team meeting के लिए, और alternative के तोर पे आप इस्तिमाल कर सकते हैं, अगर आप नहीं use करना चाते है, Microsoft Teams को और buy नहीं करना चाते है, subscription, तो आप इस्तिमाल कर सकते हैं, अपनी meeting को join करने के लिए, virtual team meeting के लिए, तो अगर आपको मेरा यह video पसंद आया हो, इसको like जरूर करें,